हेलो दोस्तों, Gehna-Girvi Software में आपका स्वागत है। आज हम लोग Girvi जमा कैसे करते हैं यह देखेंगे। Girvi जमा करने के लिए हम Software में सबसे पहले जो Girvi जमा का आइकॉन बना आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले कस्टमर नेम में कस्टमर का नेम डाल के वही के वही कस्टमर क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद कस्टमर की बेसिक डिटेल्स जैसे कि उसका मोबाइल नंबर और एड्रेस की डिटेल्स डाल देंगे। या तो आप ऐसे इंस्टेंटली कस्टमर क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कस्टमर की और भी डिटेल्स जैसे उसके फादर का नेम अथवा उसका फोटो स्टोर करना है तो उसके लिए आप ऐड न्यू कस्टमर पे क्लिक करके डिटेल्स फिल कर सकते हैं। कोई भी कस्टमर क्रिएट करने के लिए उसका नेम एंड एड्रेस डालना इंपॉर्टेंट है। आज की डेट तो बाय डिफॉल्ट सेट रहेगी, पर अगर आप अपने बही खातों से बैक डेट की एंट्रीज कर रहे हैं तो डेट चेंज करने के लिए सिंपल डेट पे क्लिक करके डेट भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद ऐड आइटम पे क्लिक करके Girvi रखे सामान की जानकारी भर लीजिए। सबसे पहले मेटल पे क्लिक करके कस्टमर Girvi में सोना चांदी क्या रख रहा है वो सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आइटम नेम पे क्लिक करके कस्टमर जो सामान रख रहा है उसकी जानकारी भर दीजिए। इसमें काफ़ी सारे ऑलरेडी ऑप्शन है, उसमें से सेलेक्ट कर लीजिए। या उसके अलावा अगर आपको खुद से कोई आइटम बनाना है तो उस आइटम का नाम लिख के तुरंत आइटम क्रिएट भी कर सकते हैं। इसके अलावा कई बार कस्टमर हमको तीन चार चीजें एक साथ दे देता है, उस केस में आइटम नेम में मिक्स Jewellery डाल दीजिए और जो सामान रख रहा है उसकी डिटेल्स रिमार्क्स के कॉलम में डाल दीजिए। इसके अलावा रखी हुई चीज की फोटो क्लिक करके गैलरी में से सेव भी कर सकते हैं। इसके साथ ही रखे हुए सामान का ग्रोस वेट डालते ही Software ऑटोमेटिकली उसकी अप्रॉक्स वैल्यू भी बना देता है। इसमें टंच और रेट आप अपने हिसाब से भी सेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कस्टमर और कुछ भी आइटम रख रहा है तो ऐड आइटम पे क्लिक करके उसकी डिटेल्स भर सकते हैं, अगर नहीं तो सिर्फ सेव आइटम पे क्लिक कर दीजिए। इसके अलावा आप कस्टमर को जो भी अमाउंट दे रहे हैं वो प्रिंसिपल गिवन में फिल कर दे। फॉर एग्जाम्पल मैं कस्टमर को बत्तीस हजार रुपये दे रहा हूँ। इसके साथ ही आप रिटर्न पीरियड भी इसमें फिल कर सकते हैं। एंड जो भी मैं कस्टमर से इंटरेस्ट चार्ज कर रहा हूं वो हर महीने के हिसाब से आप इसमें फिल कर सकते हैं। इसमें आप कस्टमर के सिग्नेचर भी ले सकते हैं। सिग्नेचर लेने के लिए ऐड सिग्नेचर पे क्लिक करके कस्टमर के सिग्नेचर करा लीजिए एंड फिर सेव पे क्लिक कर दीजिए। आप इसमें सिंपल और कॉम्पाउंड दोनों तरीके से कस्टमर से इंटरेस्ट ले सकते हैं। जिस भी तरीके से आपको इंटरेस्ट लेना है उस पर क्लिक करके आप यह Girvi जमा कर सकते हैं। Girvi जमा सेव करने के बाद आपको Girvi की डिटेल्स आ जाएगी, वो आप एक बार देख लीजिए। अगर भूल से आपसे कोई डिटेल्स गलत फिल हो गई हो तो वो आप एडिट पे क्लिक करके वही के वही ठीक कर ले। आज के लिए वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।